Hi friends, thanks for clicking. आप देख रहे हैं english insight एंड मैं हूं manoj shukla आपके साथ। एग्जाम में बच्चों को ये पूछा जाता है, join the sentences into one using one of them as a relative clause. दो सेंटेंस को ज्वाइन करके एक सेंटेंस करना होगा, मगर एक सेंटेंस को इनमें से एक सेंटेंस को एक Relative Clause करके। ओके, ये तो क्वेश्चंस आता है, ये तो इंस्ट्रक्शंस आता है एग्जाम में। और भी ऐसे क्वेश्चंस आता है, ऐसे इंस्ट्रक्शंस आता है, break up the sentence into two clauses and say whether the subordinate clause is a defining relative clause or non-defining relative clause. ये भी क्वेश्चंस ऐसे भी आता है। सो, एक सेंटेंस को ब्रेक करके कहें, सो ये डिफाइनिंग Relative Clause होगा या नॉन डिफाइनिंग Relative Clause होगा जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है। ओके, ऐसे भी क्वेश्चंस आता है, ऐसे भी इंस्ट्रक्शन एग्जाम में आते हैं। तो break up the sentence into two different different sentences, ये सेंटेंस को ब्रेक करके टू अलग अलग सेंटेंस बनाएंगे। ओके, सो ये भी बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस आता है। मैं आपको ये कहना चाहता हूं, अगर एक सेंटेंस में Relative Clause आता है तो डेफिनेटली ये एक complex sentence है। सो complex sentence क्या है? एक complex sentence में एक मेन क्लॉज आता है एंड ये जो सब अदर क्लॉजेस आता है ये सब subordinate clauses. So subordinate clauses are of three types. Subordinated clauses तीन प्रकार है। ओके, एक noun clause हो सकते हैं, एक adverb clause हो सकते हैं and the last one is the relative clause भी हो सकते हैं। सो ये वीडियो में मैं आपको ये कहना चाहता हूं, हमको दो सेंटेंसेस दिए जाएंगे, मगर ये दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करके एक सेंटेंस बनाएंगे, मगर इनमें से एक सेंटेंस Relative Clause होगा। ओके, अब हम देखेंगे कैसे होगा। मैंने तो कहा था आपके लिए दो सेंटेंसेस दिए जाएंगे, मगर ये दोनों सेंटेंसेस को एक करके एक complex sentence बनाएंगे। Okay, but there is one instruction, there must be a relative clause. इनमें से एक Relative Clause होना चाहिए। ओके, तो कैसे करूं, ये रूल क्या है? सपोज ये सैंपल सेंटेंसेस है, the person works in a bank and you saw him yesterday. The person works in a bank, वो व्यक्ति एक बैंक में काम करते हैं and you saw him yesterday, आपने उससे कल दिखा था। ओके, ये दो सेंटेंसेस है, ये दो सेंटेंसेस को एक करना चाहिए। तो रूल क्या है? सो दो सेंटेंसेस में ये this is first step. Okay, so rule क्या है? ये दोनों सेंटेंसेस में से एक कॉमन निकालना चाहिए। तो एक सामान्य निकालना चाहिए। तो सामान्य कॉमन क्या है? यहां पहला सेंटेंस में द पर्सन एंड दूसरा सेंटेंस में ही मा, ये एक व्यक्ति को रिफर करते हैं। Okay, the person works in a bank, वो व्यक्ति एक बैंक में काम करते हैं। You saw him yesterday, आपने उससे कल दिखा था। ओके, आपने उससे कल दिखा था। ओके, ये हिम एंड ये पर्सन ये सेम व्यक्ति को रिफर करते हैं, तो ये कॉमन है। ओके, मगर one thing we have to remember here, we should remember here, ये कॉमन एक Noun हो सकते एंड ये कॉमन एक भी प्रोनाउन हो सकते। ओके, सो यहाँ द पर्सन एंड हिम ये कॉमन पार्ट है इन दो sentences, in all this two sentences, ये दोनों सेंटेंसेस में। ओके, सो नेक्स्ट स्टेप क्या है? सो पहला सेंटेंस का जो कॉमन आता है इस तक लिखना चाहिए फर्स्ट। ओके, सो क्या करना चाहिए? First we should write the person. पहले हमको ये लिखना चाहिए the person. So first sentence का, सो फर्स्ट सेंटेंस का जो कॉमन है इस तक लिखेंगे first. Okay, so the person. Next क्या आता है? नेक्स्ट दूसरा सेंटेंस का जो कॉमन है इससे सो पहला सेंटेंस के कॉमन के बाद यूज करना चाहिए। Okay, the person then him use करना चाहिए। हिम ये दूसरा सेंटेंस का ये भी कॉमन है, मगर इसको नहीं यूज कर सकते। ओके, हिम को हम नहीं यूज कर सकते, मगर हिम के लिए एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज करना सही होगा। ओके, एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज किया जाता है। तो रिलेटिव प्रोनाउन क्या है? Relative Clause में जो रिलेटिव प्रोनाउन यूज होते हैं तो ये सब who, whom, which, that and whose, ये फाइव रिलेटिव प्रोनाउन है। सो हु एक व्यक्ति के लिए यूज होते हैं, हुम एक व्यक्ति के लिए यूज होते हैं, दैट व्यक्ति के लिए यूज होते हैं, वस्तु के लिए यूज होते हैं एंड जीव के लिए भी यूज होते हैं, एंड which जीव के लिए यूज होते हैं, पौधा के लिए यूज होते हैं एंड वस्तु के लिए यूज होते हैं। ओके, मगर व्यक्ति के लिए which use नहीं होते हैं। ओके, मगर हुज व्यक्ति, वस्तु एंड जीव के लिए भी यूज होते हैं। ओके, सो हु हुम व्यक्ति के लिए, दैट व्यक्ति, वस्तु एंड जीव के लिए यूज होते हैं, which वस्तु, जीव एंड पौधा के लिए यूज होते हैं एंड हुज व्यक्ति, वस्तु एंड जीव के लिए यूज होते हैं। ओके, सो अब हिम एक व्यक्ति है, पर्सन जिसको भी रिफर करते हैं हिम इसको भी रिफर करते हैं, तो ये एक है। यहाँ पर्सन एक व्यक्ति है, हिम एक व्यक्ति है, सो हिम के बदले हमको हु यूज करना चाहिए। ओके, हु यूज करना चाहिए या दैट यूज करना यहां चाहिए एंड हुम भी यूज करना चाहिए, हु, हुम एंड दैट भी यूज होना चाहिए। ओके, सो क्या हुआ? द पर्सन हु और हुम और दैट, देन सो क्या आता है? Then rest part of the second sentence, second sentence के बाकी रह गए पार्ट को यहां यूज किया जाता है। ओके, द पर्सन हु और दैट और whom, next comes the rest part of the sentence you saw yesterday. Okay, ये बाकी बच गए पार्ट है। ओके, तो द पर्सन हु और हुम और that, the person who और दैट और whom you saw yesterday, you You saw yesterday, you saw yesterday. Okay, तो फर्स्ट क्या हुआ, ये दोनों सेंटेंसेस में कॉमन निकालना चाहिए। तो नेक्स्ट स्टेप, सो पहला सेंटेंस का कॉमन तक लिखेंगे एंड दूसरा सेंटेंस का जो कॉमन है इसके लिए एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज होना चाहिए एंड इसके बाद दूसरा सेंटेंस का जो बाकी बच गए पार्ट है, दो रेस्ट पार्ट है, इसको यूज करना चाहिए। ओके, एंड लास्ट, सो पहला सेंटेंस का जो रेस्ट पार्ट है, पहला सेंटेंस का जो रह गए पार्ट है, इसको यूज करना चाहिए। ओके, तो क्या आता है, so works in a bank. Okay, the person who और हुम और that you saw yesterday works in a bank, in a bank. Okay, ये Relative Clause होता है एंड ये दो सेंटेंस ज्वाइन करके एक complex sentence बनाया जाता है। ओके, यहां complex sentence हो गया। Okay, the person who you saw yesterday works in a bank, the person that you saw yesterday works in a bank, the person whom you saw yesterday works in a bank. ये तो एक complex sentence है, मगर क्वेश्चन ये भी आता है कौन सा पार्ट Relative Clause है एंड कौन सा पार्ट मेन क्लॉज है। ओके, ये तो क्वेश्चन आता है, मगर ये क्वेश्चन के लिए आंसर क्या है, एक complex sentence में Relative Clause रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होते हैं। ओके, complex sentence में ये भी याद करो, complex sentence में अगर एक Relative Clause है, ये Relative Clause ऑलवेज एक रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होते हैं। Okay, so who, that and whom, ये एक एक रिलेटिव प्रोनाउन है, ये रिलेटिव प्रोनाउन से ये Relative Clause शुरू होते हैं। तो Relative Clause क्या है, हु और दैट और हुम यू सॉ यस्टरडे, ये सेकेंड सेंटेंस ये Relative Clause है, ये सेकेंड सेंटेंस Relative Clause है। जिस सेंटेंस में से एक रिलेटिव प्रोनाउन आता है ये सेंटेंस एक Relative Clause बनेंगे। ओके, तो यहाँ यू सॉ हिम यस्टरडे, ये सेंटेंस एक Relative Clause हो गया। तो Relative Clause क्या हुआ, हु और हुम और दैट, यहाँ हिम के लिए हु और हुम और दैट हुआ and the rest part of the sentence you saw yesterday, who और दैट और हुम एंड यू सॉ यस्टरडे, ये पार्ट को Relative Clause कहा जाता है। एंड ये जो पार्ट रह गए हैं, so the person works in a bank, the person works in a bank, ये मेन क्लॉज है एंड यहाँ Relative Clause यूज किया जाता है। ओके, तो ये रूल है। फिर मैं आपको ये कहना चाहता हूं, तो रूल क्या है, तो ये दोनों सेंटेंसेस में एक कॉमन निकालना चाहिए, सो सामान्य निकालना चाहिए। सो पहला सेंटेंस का कॉमन तक लिखेंगे, दूसरा सेंटेंस का कॉमन को एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज करके यहाँ यूज करना चाहिए एंड नेक्स्ट ये दूसरा सेंटेंस का जो बच गए पार्ट है, जो रह गए पार्ट है, जो रेस्ट पार्ट है, इसको यूज करना चाहिए। एंड सो लास्ट दो पहला सेंटेंस का जो रह गए पार्ट है, दो रेस्ट पार्ट है, इसको यूज किया जाता है अगर है, अगर नहीं तो नहीं, कुछ भी यूज करना चाहिए। अब हम देखेंगे दूसरा सैंपल सेंटेंसेस। ओके, आपके लिए ये दूसरा pair of sample sentences. Okay, I have already read the book, you are reading it now. मैंने ये किताब ऑलरेडी पढ़ चुका हूं and you are reading it now. आप अभी इससे पढ़ रहे हैं। ओके, ये दो सेंटेंसेस है। So instruction must be here, join the sentences into one using one of them as a relative clause. ये दोनों सेंटेंस को हमको ज्वाइन करना पड़ेगा एंड इसको एक complex sentence बनाएंगे हम एंड इनमें से एक Relative Clause यूज होना चाहिए। तो कैसे करूं? मैंने तो आपको कहा था अगर ऐसे सेंटेंसेस आते हैं तो इनमें से एक कॉमन Noun या कॉमन प्रोनाउन निकालना सही होगा। ओके, सो दिस इज पहला स्टेप है। So I have already read the book and you are reading it now. ये दोनों सेंटेंसेस में द बुक, ये पहला सेंटेंस में द बुक एंड दूसरा सेंटेंस में इट, ये दोनों फ्रेजेस ये एक को रिफर करते हैं, ये एक ही है। ओके, तो I have already read the book, यहाँ बुक जिसको रिफर करते हैं इट भी इसको भी रिफर करते हैं। तो द बुक एंड इट ये दोनों सेंटेंसेस में कॉमन है, सामान्य है। Okay, this is first step. तो अब क्या करूं? तो सेकेंड स्टेप क्या है? सो पहला सेंटेंस में जो कॉमन आता है इस तक फर्स्ट हम लिखेंगे। ओके, पहला सेंटेंस में जो कॉमन आता है तो इस तक फर्स्ट लिखेंगे। So I have already read the book, I have already, I have already read the book. Okay, I have already read the book. So पहला सेंटेंस के कॉमन तक अब हम लिखेंगे, ये रूल है। ओके, सो द बुक यहाँ at the end of the sentence, sentence के अंत में ये बुक आता है तो होल सेंटेंस को हमको लिखना चाहिए। So I have already read the book. Okay, so next क्या आता है? सो रूल ये है, सो पहला सेंटेंस में जो कॉमन आता है इस तक अब हम लिखेंगे। ओके, सो सेकेंड स्टेप क्या है? नेक्स्ट क्या करूं? तो सेकेंड सेंटेंस में जो कॉमन आता है इसके बदले एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज करना चाहिए। ओके, सो इट यहां कॉमन है, सो पहला सेंटेंस में जो कॉमन आता है इस तक लिखा हुआ, तो सेकेंड सेंटेंस में जो कॉमन आता है इसके लिए एक कॉमन के बदले एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज किया जाता है। So I have already read the book which और दैट, इट के लिए व्हिच और दैट यूज किया जाता है। ओके, व्हिच और दैट यूज किया जाता है, क्यों? ये एक वस्तु है। ओके, सो व्हिच वस्तु के लिए यूज होते हैं, दैट भी वस्तु के लिए यूज होते हैं। तो I have already read the book which और दैट। नेक्स्ट क्या आता है? वो जो दूसरा सेंटेंस में जो रेस्ट पार्ट रह गए हैं, सो बाकी बच गए पार्ट को यूज किया जाता है। तो I have already read the book which you are reading now. Okay, you are reading reading now. Okay, so ये rest part of the second sentence use किया जाता है इसके बाद। So I have already read the book which are that you are reading now. So हर पार्ट ऑलरेडी यूज हो चुके हैं। सो नेक्स्ट स्टेप क्या है, अगर पहला सेंटेंस में कुछ रह गए पार्ट है, कुछ पार्ट रह जाते हैं तो इससे यूज किया जाता है, अगर कुछ भी नहीं है इसको यूज नहीं किया जाता है। तो यहाँ कुछ भी पार्ट नहीं है because the book comes at the end of the sentence. Okay, so ये बुक ये एंड ऑफ द सेंटेंस में आते हैं, तो कुछ भी नहीं है at the end of the sentence, कुछ भी नहीं है। तो अब सेंटेंस अब हम कंप्लीट करें तो I have already read the book which are that you are reading now. This is a complex sentence and here is a relative clause. यहाँ एक Relative Clause है। सो Relative Clause क्या है? सो, मैंने तो आपको कहा था एक Relative Clause एक रिलेटिव प्रोनाउन से शुरू होते हैं। ओके, सो यहाँ एक रिलेटिव प्रोनाउन है which are that, okay, you are reading now, ये Relative Clause है and I have already read the book ये मेन क्लॉज है। ओके, मगर इनमें से कैसे फाइंड आउट करेंगे? सो, कौन सा सेंटेंस Relative Clause होगा, कौन सा सेंटेंस मेन क्लॉज होगा। ओके, जिस सेंटेंस में से रिलेटिव प्रोनाउन आता है ये सेंटेंस Relative Clause होते हैं। ओके, एंड अन्य जो सेंटेंस है ये मेन क्लॉज होते हैं। ओके, ये वीडियो में मैं आपको कह रहा था कैसे join the sentences into one using one of them as a relative clause. दो सेंटेंस को ज्वाइन करके एक सेंटेंस बनाएंगे and how to join two sentences into a complex sentence using one of them as a relative clause. And मेरा अगला वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा how to break up a complex sentence into two different different sentences, independent sentences, and how to break up a sentence into different different clauses. Okay, so thank you for watching. Bye.